Welcome everyone, तो आपको फिर स्वागत है एक लेटेस्ट क्लास के साथ। और आज की क्लास में हम यहाँ पर कवर करेंगे कृषि पर्यवेक्षक 2023 का, जो कि कृषि विश्वविद्यालय जोधपुर के द्वारा कल यहाँ पर पेपर आयोजित हुआ था, तो उसकी Answer key को लेकर यहाँ पर आज हम चर्चा करेंगे। ठीक है, ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं करेंगे क्योंकि आप सभी को यहाँ पर जो भी आंसर है वो यहाँ पर पता चल जाए, तो उसके लिए जल्दी से यहाँ पर हम पेपर सॉल्यूशन कर लेते हैं। ठीक है, हिंदी और जीके का पोर्शन हम नहीं कर रहे हैं, हम बात करते हैं एग्रीकल्चर वाले पोर्शन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि निम्न में से कौन सी सौंफ की किस्में नहीं है। ठीक है, यहाँ पर पूछा गया था कौन सी किस्में नहीं है। तो यहाँ पर याद रखिएगा, इंग्लिश में आप देखोगे तो A F A F A F, लेकिन यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है एफ सी, एफ सी का मतलब होता है फेनुग्रीक अर्थात मेथी। तो याद रखिएगा जो फर्स्ट है ये मेथी की किस्म है, तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। इसमें यही पूछा गया था कौन सी वेराइटी नहीं है, तो first option is right answer. Next question पूछा गया था निम्नलिखित में से किस फसल की चारे के लिए बीज दर सबसे अधिक होती है। तो जो ऑप्शंस है उसके अकॉर्डिंग अगर बात करें फोरेज के लिए सबसे ज़्यादा जो सीड रेट होती है वो याद रखिएगा जई की होती है। थर्ड ऑप्शन अर्थात सी ऑप्शन इसका राइट आंसर। पोलिनाइजर्स क्या होता है, तो याद रखिएगा ये फलदार वृक्ष होते हैं, वो पोलिनाइजर्स होते हैं। Second option is right answer. Next question के यहाँ पर बात करेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी नस्ल और मूल स्थान सही सुमेलित नहीं है। तो याद रखिएगा मेवाती का मध्य प्रदेश नहीं होता है, अर्थात यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन है वो यहाँ पर करेक्ट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि निम्नलिखित में से किस गाय की नस्ल एवं विशेषता बेमेल है, अर्थात सही उचित यहाँ पर नहीं मिलाई गई है। तो सेकंड ऑप्शन है जर्सी, ये सही सुमेलित नहीं है। Option number B is correct answer. Next question पूछा गया था कि जड़ की छटाई सामान्यतः किसमें की जाती है। तो आपको पता है, याद रखिए रूट प्रूनिंग की अगर बात करेंगे तो याद रखिए सिट्रस में सामान्यतः की जाती है, इसलिए राइट आंसर कौन सा रहेगा, फर्स्ट ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि निम्नलिखित में से किसमें फल उत्पन्न करने के लिए कम छटाई की आवश्यकता होती है। तो याद रखिएगा हम बात करें छटाई अर्थात प्रूनिंग, तो प्रूनिंग आपको पता है बेर और अंगूर में सबसे ज़्यादा की जाती है, इससे कम अनार। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अर्ली ग्रेनो किसकी किस्म है, तो अर्ली ग्रेनो याद रखिए प्याज की, और ये किस प्याज की है, याद रखिएगा पीले प्याज की है, अर्थात option number B is correct answer. हिरण जैसे कान वाली बकरी कौन सी है, तो याद रखिए हिरण जैसे कान वाली बकरी है वो होती है बारबरी, जिसे हम सिटी गोट के नाम से भी जानते हैं। ईडीटीए उर्वरक का पूर्ण नाम क्या होता है, तो याद रखिएगा इसका होता है एथिलीन डाइमाइन टेट्राएसिटिक एसिड, अर्थात first option is correct answer यहाँ पर जाएगा।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि फल वृक्षों के लिए कम से कम भूमि की गहराई कितनी होनी चाहिए। तो याद रखिएगा जब भी हम नई फल वृक्ष का स्थापना करते हैं तो भूमि की गहराई की अगर बात करेंगे तो कम से कम याद रखिएगा दो मीटर होनी चाहिए। ठीक है, चलिए second option is correct answer. बरसी में खरपतवार का बीज मिला हुआ पाया जाता है, तो याद रखिएगा आपको पता है बरसीम की अगर बात करेंगे तो इसमें चिकोरी या कासनी, चिकोरी या कासनी अर्थात B option is correct answer. Next question है कि चने की दोहरी फली वाली किस्म कौन सी है, तो वो होती है याद रखिएगा G N G two one double four अर्थात सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी मेथी की एक किस्म नहीं है, तो यहाँ पर नहीं पूछा गया था, तो यहाँ पर याद रखिए आर टी एम। याद रखिएगा हम बात करें आर टी एम तो ये किसकी है, मेथी की नहीं होती बल्कि ये किसकी होती है, तारा मीरा की होती है। किसकी होती है, आर टी एम तीन सौ चौदह तारा मीरा की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस उर्वरक में फास्फोरस की मात्रा सबसे अधिक होती है, तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बात करें तो याद रखिए टी एस पी अर्थात ट्रिपल सुपर फास्फेट में सबसे ज़्यादा यहाँ पर फास्फोरस पाया जाता है, सोलह बत्तीस अड़तालीस। ठीक है, उस सीरीज को आपको आसानी से पता होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मीठे साइलेज में अधिक मात्रा में होता है, तो मीठे साइलेज क्यों होता है, ये क्वेश्चन आपको ऑलरेडी कवर करवा दिया था, लैक्टिक अम्ल के कारण होता है। First option is right answer. भैंस की नस्ल का नाम नीली रखा गया क्यों की, क्यों है, इसका रीजन क्या है, तो नीली से आपको याद रखेगा, याद रखिएगा नीली रावी अर्थात सतलज नदी का पानी नीला दिखाई देता है, इसलिए याद रखिए इसे एक नीली रावी को बोल आइज के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे किन्नू, तो किन्नू किसका संकरण है, तो याद रखिएगा इसके लिए एच बी फ्रोस्ट ने इसकी क्या है इसको डेवलप किया था। और अगर हम बात करें इसका संकरण तो याद रखिए ये सिट्रस नोबिलिस का जब क्रॉस करवाया गया था सिट्रस डेलिसियोसा से तो किन्नू को प्राप्त किया गया था। भेड़ की किस नस्ल की राजस्थान की मेरिनो कहा जाता है, तो सबसे सिंपल क्वेश्चन था, जो चोकला नस्ल है उसे याद रखिए राजस्थान की मेरिनो भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी दशा शीतकाल में पाला पड़ने की संभावनाओं में शामिल नहीं है, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ इस राइट आंसर है, दोपहर बाद ठंडी हवा चलती रहे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, 61 नंबर का क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा सही नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर जो फोर्थ ऑप्शन कहता है ये बिल्कुल सही नहीं है कि कराकुल नस्ल की भेड़ सींग रहित तो होती है, ये गलत ऑप्शन है, अर्थात फोर्थ इसका राइट आंसर रहेगा। राजस्थान में कुल दुग्ध उत्पादन में प्रतिशत योगदान का सही क्रम के अकॉर्डिंग बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जाएगा। लोलरू किस वानस्पतिक परिवार का खरपतवार है, तो लोलरू की अगर बात करें तो ये होता है एमेरेंथीसी फैमिली का होता है। First option is right answer. Next यहाँ बात करेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा टीका बछड़ों को छः महीने की उम्र में लगाया जाता है, तो छः महीने की उम्र में याद रखिए रेंडर पेस्ट अर्थात आरपी वैक्सीन का यहाँ पर टीका लगाया जाता है। Second option is correct answer.
निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि लिफ्ट सिंचाई के अंतर्गत आती है? तो लिफ्ट का मतलब होता है, याद रखिएगा, सोर्स से पानी को दूसरे स्थान पर पहुंचाना, अर्थात सिंचाई के लिए कुएं से पानी निकालना, ये क्या है? लिफ्ट इरिगेशन का एग्जाम्पल है। C option is correct answer. Bacteria के निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति सस्पेनिया जीनस के पौधे के साथ नाइट्रोजन का स्त्रीगण अर्थात सहजीवन बनाती है? तो वो होता है एजोराइजोबियम कोलिनोडेंस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात क्या है, रेचक के रूप में अरंडी के तेल की खुराक बकरियों को कितनी दी जाती है? तो लगभग याद रखिएगा तीस से एक सौ पच्चीस एम एल। टोगनबर्ग बकरी का मूल स्थान क्या होता है? तो टोगनबर्ग है ये स्विट्जरलैंड की नस्ल है। फल वृक्ष के तनों पर सफ़ेद चूना लेपने से बचाव होता है, तो याद रखिए ये गर्म हवाओं से इसे बचाती है, अर्थात गर्म हवाएं मतलब लू से सफ़ेद चूना लगा देते हैं तो इसका लू से बचाव होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यहाँ पर याद रखिएगा, हम बात करें इसकी तो याद रखिएगा पत्ता गोभी को धूप से बचाने के लिए ब्लांचिंग की जाती है, ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि ब्लांचिंग में अगर बात करें तो ब्लांचिंग फूल गोभी में की जाती है, पत्ता गोभी में नहीं की जाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करते हैं कि प्राचीन मत के अनुसार अच्छे अंकुरण के लिए बीजों की बुआई करनी चाहिए, तो याद रखिए ये की जाती है पूर्णिमा के 48 घंटे बाद। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कहता है कि पशु आवास की लंबाई किस दिशा में होनी चाहिए? तो याद रखिए ये होती है उत्तर, उत्तर दक्षिण में, ठीक है, सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर जाएगा। तारपीन का तेल का प्रयोग किया जाता है, आपको पता है, मर्दन या मालिश के रूप में, अर्थात ऑप्शन की अगर बात करेंगे तो सूजन पर मलने के लिए तारपीन के तेल का प्रयोग किया जाता है। प्रजनक बीज का टैग रंग होता है, तो याद रखिएगा ब्रीडर सीड की अगर बात करेंगे तो ब्रीडर सीड पर गोल्डन येलो अर्थात पीले कलर का टैग लगा होता है। एक दुधारू गाय को प्रत्येक तीन किलोग्राम दूध पर कितना दाना दिया जाता है? तो यहाँ पर याद रखिए गाय के लिए पूछा गया है, तो क्या होगा इसका राइट आंसर, ये आपके लिए रहेगा। वैसे इसकी अगर बात करें तो डेढ़ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर अर्थात बी ऑप्शन इसका राइट आंसर रहेगा। सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि नाइन्टी के किलोग्राम नाइट्रोजन प्रति हेक्टेयर डालने के लिए यूरिया की मात्रा क्या होगी यदि forty kilogram P two O five D A P से दिया जाए? तो इसका जो कैलकुलेशन निकाल के जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा one point sorry one sixty one point six three kilogram, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछता है कि निम्नलिखित में से किसका औसत शारीरिक तापमान सबसे ज़्यादा होता है? तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमारा जो राइट आंसर निकल के आएगा वो रहेगा सुअर अर्थात सस इंडिकस। आम की किस्म सिंधु किसका क्रॉस है? आपको पता है आर ए एस अर्थात रत्ना इंटू अल्फांजो के क्रॉस से सिंधु को प्राप्त किया गया है। लगभग इसका बीज रहित वेराइटी या फिर आप बोल सकते हो पाँच से छः ग्राम इसका बीज का वजन होता है। 79 क्वेश्चन कहता है कि वर्षा ऋतु के लिए भिंडी की बीज दर कितनी होती है? तो वर्षा ऋतु की अगर बात करें या फिर रेनी सीजन की तो 8 से 10 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर और ग्रीष्मकालीन के लिए 18 से 20 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। दक्षिण राजस्थान में पाई जाने वाली भैंस की नस्ल कौन सी है? तो वो कौन सी जाएगी? याद रखिएगा सूरती, अर्थात तो सूरत गुजरात साइड से आप याद रख सकते हो। C option is correct answer. अलसी का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो लाइनम यूसीटेटिसिमम, अर्थात सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेचिश रोग को ठीक करने के लिए गाय का कौन सा उत्पाद ज़्यादा लाभदायक है? तो वो कौन सा रहेगा? तो वो रहेगा याद रखिएगा कर्ड, अर्थात दही पेचिश के लिए उपयुक्त यहाँ पर माना गया है। गाय की नस्ल राजस्थान के चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा और झालावाड़ जिलों में पाई जाती है। तो वो कौन सी होती है? याद रखिएगा झालावाड़ अर्थात मालवी, मालवा क्षेत्र अर्थात मालवी नस्ल यहाँ पर पाई जाती है। उत्तरी भारत में आम की पछेती किस्म कौन सी है? पछेती किस्म की अगर बात करें तो चौसा है, जो कि सबसे ज़्यादा मीठी वेराइटी होती है। 85 नंबर का क्वेश्चन है कि गाजर में विभाजन का निम्नलिखित में से कौन सा कारण नहीं है? तो कौन सा कारण नहीं की अगर बात की जाए तो option number first sorry fourth है यहाँ पर करेक्ट आंसर है। बाकी तीनों यहाँ पर कारक है, लेकिन मैग्नीशियम की कमी के कारण ये नहीं होता, अर्थात ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर है। कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर याद रखिएगा जो हरियाणा है, हरियाणवी नस्ल है गाय की, ये एक डुअल पर्पस ब्रीड है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात की गई है कि हिरणखुरी खरपतवार है, तो फील्ड बाइंड वीड की अगर बात करें तो ये किसका होता है? याद रखिएगा गेहूं से संबंधित है, अर्थात याद रखिएगा रबी वार्षिक पौधा होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोलिब्डेनम का सूचक पौधा कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट लोबिया। गोल बैंगन की किस्म है तो पंत ऋतुराज, कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है, गोल बैंगन की किस्म है पंत ऋतुराज। बुआई के समय के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी फसल जनवरी से प्रारंभ करके सबसे पहले बोई जानी चाहिए? तो वो होती है याद रखिएगा कौन सी जाएगी हमारी, जो इसका राइट आंसर रहेगा वो रहेगा मूंग, अर्थात बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। 91 कैसा है, लाल ग्लेडियोलस की किस्म कौन सी है? तो याद रखिए ऑस्कर है, जो कि अवार्ड भी होता है और ये लाल ग्लेडियोलस की वेराइटी भी है। जर्सी गाय का प्रति ब्यास औसत दूध काल की अगर बात करें तो लगभग 4000 से 5000 लीटर प्रति ब्यात इसका दुग्ध उत्पादन होता है जर्सी का। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। पौधे के पोषण में सल्फर के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो याद रखिए ये क्या होता है, सल्फर होता है वो कम गतिशील तत्व होता है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आंवले की एन ए नाइन किस्म है, तो याद रखिए ये अगेती किस्म होती है, एन ए नाइन अगेती किस्म है किसकी, आंवले की। भंडारण के दौरान प्याज का उपचार किया जाता है, तो याद रखिए इसके अंकुरण को रोकने के लिए प्याज का जो उपचार है वो एम एच अर्थात मेलिक हाइड्रोजाइड का यहाँ पर यूज किया जाता है।
बाजार से मार्केट गार्डनिंग फार्म से कितनी अधिक दूरी नहीं होना चाहिए? तो यहाँ पर याद रखिए आप 20 से 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, सॉरी 20 से 25 किलोग्राम किलोमीटर की अगर बात करें तो ये दूरी सफिशियंट होती है, इससे अधिक दूरी नहीं होनी चाहिए मार्केट गार्डनिंग में। राजस्थान में चेती गुलाब की खेती मुख्य रूप से होती है, तो याद रखिए चेती गुलाब की अगर बात करें तो ये राजसमंद अर्थात नाथद्वारा राजसमंद इसका राइट आंसर रहेगा। एक हेक्टेयर सेंटीमीटर पानी में कितने के बराबर होता है? तो लगभग एक हेक्टेयर सेंटीमीटर की जब भी बात की जाए तो याद रखिए एक लाख लीटर अर्थात सेकंड ऑप्शन है यहाँ पर वो करेक्ट आंसर निकलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नींबू अर्थात लाइम का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो सिट्रस ऑरेंटिफोलिया अर्थात सेकंड ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। सिट्रस ऑरेंटिफोलिया नींबू या लाइम का वैज्ञानिक नाम है। और जो लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का, राइनोसेस मिनिमा एक है, तो याद रखिए ये होता है खरीफ पल्सेस वीड अर्थात खरीफ दलहन का खरपतवार होता है। ठीक है, तो लगभग यहाँ पर हमने 60 क्वेश्चन है आपके सारे ही क्वेश्चन को सॉल्व करवाया है। अब आपकी 60 में से कितने यहाँ पर राइट है, कितने यहाँ पर रॉन्ग हुए हैं और काट पीट के अर्थात माइनस करने के बाद आपके कितने आंसर यहाँ पर शेष रहे हैं वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ताकि आपकी कट ऑफ है वो आसानी से यहाँ पर निकाल कर उसका एनालाइज करके आपको बता दिया जाए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। अगर आपको क्लास पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।